गुद मॉर्लिंग्स फ्रेंड्स आपके study.com online classes के नंतगत आप से भी को स्वागत करते हैं धन्यवाद करते हैं आज का class character affairs के नंतगत एक हाली में एक बिल पास हुआ है राश्वहा में उसके बारे में हम discuss करेंगे तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे की ए बील जो हाल की न्यूज में क्यों चर्चित है पहले न्यूज तो हम दो तरीके से आज discuss करेंगे से देखेंगे बान सुरच्छा बिल 2019 के नाम से जो है हाली में न्यूज के रूप में क्यों चर्चित रहा इस बील जब पास किया गया तो उसका क्या importance है उसके बारे में हम आज discuss करेंगा तो सबसे पहले हम इस बताएंगे कि बान सुरच्छा विधेयर 2019 बील जो है राज सभा में दो दिसंबर को पास किया गया है इस बील पर राज सभा में काफी चर्चा करनी के बार काफी लंबिस समय तक चर्चा करनी के बार इस बील को राज सभा में पास किया गया जो दिसंबर को केंद्र सरकार का राधिकार केंद्र सरकार का विल नहीं ला सकते हैं, बांध हम का सकते हैं या जल या शिचाई हम जानते हों कि पॉलिटी के अंतगत बांध जल शिचाई बेगरा जो है राज सुची का विशय है जो कि इन सक विशयों में राजी सरकार जो है कानून बना सकती है लेकिन कुछ परिष्थिती में आर्टिकल दो सो बांध है से विधान के अंतगत आर्टिकल दो सो बांध के तहर बताया गया है कि दो या दो से अधिक राज्यों के द्वारा अगर किसी भी विशय को लेकर राज्य के विशय को लेकर अगर विधान सवा हो या विधान परिश के द्वारा कहा जाता है कि आप इस पर कानून बनाएं तो केंद्र सरकार उस विशाय पर कानून बना सकते हैं तो वही यहां पर बात हुआ है कि जल से समंधित जो है एक बान सुरच्छा विध्यक जो है पूरु में ही पश्चिम मंगाल और आंध्रपद्रिश दो ऐसे राज हैं जिनके द्वारा पूरु से ही पहली से ही इक विध्यक इस बांध पर एक विध्यक राने का प्रस्टाव किंद्र के पास भेज़ेट है जो कि इसी कर्मिशार किंद्र सरकार ने इस बांध पर एक बिल लाया है बांध्र, शुरच्छा विध्यक 2019 हलाकि लोग सभा के दो इस बील को अगस्ट 2019 में ही पास कर दिया गया था राजसभाग में पिछले 2019 में पास नहीं हो पाया था तो किंद्र सरकार के द्वारा इस बील को संसोधित करते हुए इस बार 2021 में इसी नाम से राजसभाग के द्वारा एक लंबे लंबे समय तक चर्चा करने के बाद इस बील को पास कर दिया गया है अब जो है यह बील अभी लोगसभा में जाएगे और रास्तपत्ति के पास साइन होने के बाद यह जो है बील कानून की रूप में बन राएगे तो हम लोग समझ गया है कि बांग सुरच्छा बील 2019 क्यों क्योंकि बीड पिछले 2020 में की लाया गया था के इसंद्र सथ्कार के लवारा जो कि पस्ची मंगाल और आंधर दिश्व की प्रस्टावं पर रखा गया था कि यह जो बील है क्यों इंपोर्टेंस हो जाता है क्यों महत्य हो जाता है उस पर हम चर्चा करते हैं यह जो बिल है राज सरकार का जो इस जल से समंधित जो ही अधिकार रहेंगे उस पर किन्द शरकार हश्च्छेप नहीं कर सकती है यानि इस बिल को इस उदेश से लाया गया है कि पिछले कई सालों से लंभग सौव अस्सों से अधिक जो है पुराने बांध हैं उनका ठीक तरीके से रिपेरिंग नहीं हो रहा था या नय बांध के रुपें जैसे पूरे बारीस के समय क्या होता है कि बांध टूट जाते हैं तो उसको ठीक ढंग से उसको रिपेरिंग नहीं कर दा रहा था connected to उसके लिए बील लगे हरे कहने कता weld दो है कि बांध हो को इस से निर्मान करेगी को रखेगे रख रखाव रखेगे निरिच्छन करेगे संचाल कि समय समय पर भारत में जितने भी बांध है इस बिल के मदद से उसका संचालन के सबकार्द करते रहे इसमें। इसमें राज्यू सरकार का जो भी इस पर है उस पर किसी भी परकार का हश्टचे नहीं करेगे और एक चीज़ में बताया गया है कि इस बिल में दो राष्टी निकाय की रूप में स्थापित किये गया है जो कि इस बिल से समंधित नियम नीतियां बनाएगे और उसका लाव करेगे दो राष्टी निकाय की रूप में है राष्टिय बान्ध सुरच्छा समिधि दूसरा है राष्टिय बान्ध सुरच्छा राधिकर्म दो राष्टिय बान्ध सुरच्छा समिधि दूसरा है राष्टिय बान्ध सुरच्छा प्राधिकर्म इन डोनों का अलग तरीके से काम करेगे यानि इस बिल के अंदर किसी भी बान्ध को लेकर अगर किसी प्रकार की निटियां बनानी हो या नियम बनाना हो तो कौन करेगी राष्टिय बान्ध सुरच्छा समिधि इसका काम करेगी और उसी नियम या निटियां को जब लागु करना रहेगा तो कौन सा निकाय करेगा तो इस तरह से इसके अंतरगत दोप निकाय के बाद कही गई है और इसमें एक चीज़ है कि इस बिल को पास होने के बाद अगर किसी परकार का कानून के नुशार अगर कोई भी सहमती नाप हो या उस बात को लेकर विवादास्पाद हो मतलब गलत तरीके से तो इस बिल के में भी बताया है कि उसके लिए सजाका प्रो द्रहां भी किया जड्यायर तो इन सारी वारतों को ध्यान रखना है इस बिल के ऊपर जो भी है एक्जाम के टेश्टे से फिर से एक बार जित्ता भी बताया फिर से हम डिसकास करते हैं इस दो दिसंबर को जो राज सभा से बांद सुरच्छा विध्यक जो पास किया गया है यह पहले 2019 में ही इस बिल्पार도 लाया गया था जो कि लोग सभा से पास हो चुका था और राज सभान में लंबित रहा था दोदिसंबर को और तब इसके बाद ये वील जो है लोगसभा में जाएगी और वहां से पास होने के बाद रास्पती के पास जाएगे साइन होने के बाद ये जो है बिल कानुन के तोड पर बन जाएगी और इस बील को बनाने का क्या important है ह कि लगभग पुराने कई ऐसे बांढ हैं तो जो है समचालम कрий बांधों को पिर नय बांध को रिपेरिंग करना। तो इस बिल के तहर्व सारा चिटेव किया जाए हुए ऑर ऑफिस बिल के निबसार दो राष्टी निकाहे के तौप पर काम करें तो इस kidney बैंध नाया मुऩ के यह तो इसपार सकृत्यार सब्सक्राइब करें पूरे निफियों सिरती करेंù excel चाहिअब बताया कि इस बिल के तहथ अगर कोई भी नियाद या निदियां जो भी है फॉलो ठीक तरीके से नहीं करती है तो उसके लिए इस बील के तहथ सजा का भी प्रवधान रखा गया है तो इन सारी बातों को ध्यान रखना है इस बिल का और यह है कि 1219 के नाम से जो है बिल पास कि आगया है तो ठीक है डोस्त इस बिल के उपर जो भी हम बताया आप लोगों को समद्ध आ गई होगे आज के प्लास हमें है स्टॉप करते हैं थाइंक्यू फ्रेंड्स